हमारे YouTube channel study tips पर। आशा करता हूं आप अपने और अपने परिवार का ख्याल बखूबी रख रहे होंगे। दोस्तों, आज है 27 मई 2021 और आज के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs बन सकते हैं वो मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं। आप इस वीडियो के पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका कि लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। आप वहां जाएं और पीडीएफ को डाउनलोड कर लें। दोस्तों, तो चलते हैं, हम अपने सेशन को स्टार्ट करते हैं और हमारा पहला क्वेश्चन है कि बैसाख दिवस किस दिन मनाया गया। दोस्तों, बैसाख दिवस 26 मई को मनाया जाता है और 26 मई को बैसाख दिवस क्यों मनाया जाता है? तो, तो आज 26 मई के दिन ही गौतम बुद्ध को, भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी दोस्तों। और इस दिन को, इस डे को यूएन के द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है और इस दिन की शुरुआत 2000, सन 2000 से यूएन के द्वारा स्टार्ट किया गया है दोस्तों। और अगर बात करें यूएन की तो इसके चीफ कौन है? इसके चीफ हैं एंटोनियो गुटेरस। और इसके हेडक्वार्टर कहाँ है तो आपको ये हमें कमेंट बॉक्स में बताना है। और हम दोस्तों, हम अपने वीडियोज में जितने भी मंथ्स जब हम उसको discuss करते हैं तो इस मंथ के जितने भी इंपॉर्टेंट डेज हो सकते हैं उसको एक बार करके रिवीजन करते हैं। तो दोस्तों, हम मई मंथ के डेज को रिवीजन करते हैं। 1 मई को क्या मनाया गया? तो इंटरनेशनल लेबर डे यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस 1 मई को मनाया जाता है दोस्तों। और उसी दिन महाराष्ट्र दिवस भी मनाया जाता है। 2 मई को कौन सा डे मनाया जाता है? तो वर्ल्ड लाफ्टर डे यानी कि विश्व हास्य दिवस मनाया जाता है 2 मई को। इस बार तो 2 मई को मनाया गया, लेकिन अगर बात करें विश्व हास्य दिवस जनरली कब मनाया जाता है तो मई के फर्स्ट संडे में विश्व हास्य दिवस मनाया जाता है दोस्तों। बात करते हैं 3 मई की तो प्रेस फ्रीडम डे, 4 मई कोल माइनर्स डे और वर्ल्ड अस्थमा डे भी इस, इस वर्ष इसी दिन मनाया गया था दोस्तों। 7 मई की बात करें तो वर्ल्ड एथलेटिक्स डे और रविंद्रनाथ टैगोर जयंती भी इसी दिन मनाया गया है दोस्तों। 8 मई 2021 को क्या मनाया गया? तो वर्ल्ड रेड क्रॉस डे और वर्ल्ड थैलेसेमिया डे 8 मई को मनाया जाता है। 11 मई की बात करें तो नेशनल टेक्नोलॉजी डे, 12 मई की बात करें इंटरनेशनल नर्स डे, 15 मई की बात करें तो इंटरनेशनल डे ऑफ फैमिलीज यानी कि अंतर्राष्ट्रीय दिवस परिवारों के लिए। ठीक है दोस्तों, 17 मई को मनाया जाता है वर्ल्ड कम्युनिकेशन डे और वर्ल्ड हाइपरटेंशन डे। 18 मई को मनाया जाता है world AIDS vaccine day, international museum day. ठीक है दोस्तों, 21 मई को मनाया जाता है नेशनल एंटी टेररिज्म डे और नेशनल इंडेंजर्ड स्पीसीज डे इस साल मनाया गया है। लेकिन अगर जनरली बात करें तो मई के थर्ड फ्राइडे में नेशनल इंडेंजर्ड स्पीसीज डे को मनाया जाता है। 22 मई की बात करें तो international day for biological diversity और इस दिन दो अवार्ड बांटे गए हैं उसके बारे में हमने पिछले वीडियो में discuss किया था। तो ये रहे मई मंथ के अभी तक के इंपॉर्टेंट डेज। ये डायरेक्ट एग्जाम में पूछा जाता है तो इसे आपको याद रखना है दोस्तों। अगला, अगला क्वेश्चन है, मैक्स मोस्ले जिनका निधन हाल ही में हो गया वो कौन थे? तो दोस्तों मैक्स मोस्ले, ये देखिए आप, मैक्स मोस्ले साहब यहाँ पर हैं और इनका निधन हो गया है दोस्तों कैंसर से, और ये थे एक रेसिंग ड्राइवर। ठीक है दोस्तों, ये रेसिंग ड्राइवर थे, एफ वन रेसिंग ड्राइवर थे। और दोस्तों बात करें तो ये रेसिंग ड्राइवर के साथ लॉयर भी थे और एफ आई ए यानी कि फेडरल इंटर, इंटरनेशनल ऑटोमोबाइल के भी ये हेड थे दोस्तों। तो इनका डेथ हाल ही में हो गया है दोस्तों। बात करें अगले क्वेश्चन की तो चौहत्तरवें वर्ल्ड हेल्थ असेंबली की अध्यक्षता किसने की? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा वर्ल्ड हेल्थ असेंबली कराया जाता है दोस्तों, यानी कि विश्व स्वास्थ्य सभा का जो संस्करण इस बार किया गया चौहत्तरवां था दोस्तों। और इसकी जो मीटिंग हुआ ये वर्चुअली हुआ था, वर्चुअली हुआ था। और इसका जो ये इसका जो अध्यक्षता किसने किया है दोस्तों, तो इसका अध्यक्षता किया था डॉक्टर हर्षवर्धन, जो कि हमारे देश के स्वास्थ्य मंत्री भी हैं और welfare, family and welfare minister भी हैं, साइंस मिनिस्टर भी हैं, तो इन्होंने अध्यक्षता किया था। तो अगर बात करें वर्ल्ड हेल्थ असेंबली की थीम क्या रही है दोस्तों, तो इसकी थीम रही है ending this pandemic, preventing the next, building together a healthier, safer and fairer world. ठीक है दोस्तों, आपको इस थीम को भी याद रखना है। अगर वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर है जेनेवा स्विट्जरलैंड में, और ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है दोस्तों, इसीलिए हम फैक्ट को भी यहाँ पर discuss कर लेते हैं। उसका फाउंडर, इसका फाउंडेशन कब हुआ था, यानी कि ये किस, इसकी स्थापना कब हुई थी, तो इसकी स्थापना हुई थी 7 अप्रैल 1948 को। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना कब हुई थी? 7 अप्रैल 1948 को। अगर इसके हेड की बात करें तो इसके डायरेक्टर हैं टेड्रोस अधानोम, टेड्रोस अधानोम। चलिए अगले क्वेश्चन पर, एटीपी जेनेवा ओपन टेनिस पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो दोस्तों एटीपी जेनेवा ओपन टेनिस पुरुष एकल का खिताब जीता है कैस्पर रूड ने। किसने जीता है? कैस्पर रूड। ये नॉर्वे के खिलाड़ी हैं दोस्तों और इसने जीत लिया है एटीपी जेनेवा ओपन टेनिस। और हराया किसको है इसने फाइनल में? तो डेनिस सापोवालोव को। किसको हराया है दोस्तों? डेनिस सापोवालोव को। और ये किस देश के खिलाड़ी है दोस्तों? तो कैस्पर रूड, कैस्पर रूड नॉर्वे के हैं। और बात करते हैं नॉर्वे की, तो नॉर्वे का राजधानी है दोस्तों ओस्लो, और यहाँ की जो करेंसी है वो है क्रोन। ठीक है दोस्तों, इसको आपको याद रखना है। बात करते हैं डेनिस सैपा सैपोवालोव की, तो ये कनाडा के प्लेयर है दोस्तों, कनाडा के प्लेयर हैं और कनाडा की राजधानी है ओटावा।
कनाडा की राजधानी है ओटावा। और बात करें यहाँ के करेंसी की, तो करेंसी यहाँ का है कैनेडियन डॉलर, कैनेडियन डॉलर। और अगर कनाडा का पीएम के बारे में बात करें तो इसका पीएम है जस्टिन ट्रूडो साहब, जस्टिन ट्रूडो। तो इतने इतने फैक्ट को आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है, ठीक है दोस्तों। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है एग्रीकल्चर कोऑपरेशन यानी कि कृषि सहयोग के लिए भारत ने किस देश के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो दोस्तों कृषि समझौते के लिए, कृषि समझौ सहयोग के लिए भारत ने इजरायल के साथ जो है एक समझौता साइन किया है और ये तीन साल के लिए होगा दोस्तों, तीन साल के लिए समझौता साइन किया है। यहाँ देखिए India and Israel sign a three year world programme for cooperation in agriculture, तो इजरायल के साथ किया है। बात करते हैं इजरायल की, तो इजरायल का कैपिटल है जेरूसलम और यहाँ का जो करेंसी है दोस्तों, करेंसी है यहाँ का न्यू सेकेल। तो अब हम लोग अपने वीडियोज में फैक्ट के साथ कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट भी ऐड करने वाले हैं आज से। तो देखते हैं कि इन देशों के साथ भारत का कौन-कौन सा मिलिट्री एक्सरसाइज है जो कि डायरेक्ट एग्जाम में पूछा जाता है। तो इजरायल के साथ ब्लू फ्लैग नाम का, इजरायल के साथ इंडियन मिलिट्री का ब्लू फ्लैग नाम का ब्लू फ्लैग नाम का मिलिट्री एक्सरसाइज किया जाता है दोस्तों। ये जो है ये एयरफोर्स के द्वारा किया जाता है और ये संयुक्त अभ्यास है, संयुक्त युद्ध अभ्यास है, इसमें बहुत सारे देश भाग लेते हैं दोस्तों, ब्लू फ्लैग, ठीक है। अमेरिका की बात करें तो इसके जो अभी प्रेसिडेंट है जो बाइडन है, इसके प्रेसिडेंट है जो बाइडन। और अमेरिका के साथ, अमेरिका के साथ जो युद्ध अभ्यास किया जाता है वो युद्ध अभ्यास है, मिलिट्री एक्सरसाइज है, युद्ध अभ्यास है, इसका नाम ही है युद्ध अभ्यास, ठीक है दोस्तों, आपको याद रखना है युद्ध अभ्यास अमेरिका के साथ। उसके बाद मालाबार किया जाता है दोस्तों और ये एक नेवल एक्सरसाइज है और इसको जापान, अमेरिका और भारत तीनों मिलकर करता है। जापान, अमेरिका और भारत तीनों मिलकर करता है। एक और युद्ध एक्सरसाइज है अमेरिका के साथ पासेक्स। कौन सा युद्ध एक्सरसाइज है दोस्तों? पासेक्स, ठीक है। और ये जो है ये भी नेवी नेवी इंडियन नेवी और अमेरिकन नेवी के द्वारा किया जाने वाला युद्ध अभ्यास है। और एक है राज वज्र प्रहार, ठीक है दोस्तों, अमेरिका के साथ किया जाने वाला वज्र प्रहार। तो आपको याद रखना है युद्ध अभ्यास मालाबार, पासेक्स और वज्र प्रहार। बात करते हैं जापान की, तो जापान का जो कैपिटल है वो है टोक्यो और यहाँ का जो करेंसी है उसे येन कहते हैं। और अगर बात करें जापान के साथ इंडिया का कौन-कौन सा एक्सरसाइज होता है तो आपको याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है दोस्तों, पूछा जाता है डायरेक्ट। सहयोग काइजन, कौन सा? सहयोग काइजन। दूसरा सिन्यू मैत्री, सिन्यू मैत्री याद रखना है, जापान के साथ मिलिट्री एक्सरसाइज की बात कर रहे हैं, सिन्यू मैत्री, सहयोग काइजन और धर्म गार्जियन, ठीक है दोस्तों, धर्म गार्जियन। और मालाबार का बात किए तो ये तीनों फोर्स, तीनों देश के फोर्स मिलकर इसको करते हैं, अमेरिका, जापान और इंडिया इसके नेवी फोर्स मिलकर मालाबार को युद्ध अभ्यास करते हैं। बात करते हैं इटली की, तो इटली की राजधानी है रोम और यहाँ का जो क्या करेंसी है दोस्तों, यहाँ का करेंसी है लीरा, ठीक है। और यहाँ के जो प्रेसिडेंट है वो है सर्गियो माटरेला और जो यहाँ के पीएम हैं वो हैं द्रागी, ठीक है, मारियो द्रागी साहब। तो चलिए यहाँ के इंपॉर्टेंट फैक्ट हो गए। हम लोग अगले, हमारा अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, डेविड बार्निया किस इंटेलिजेंस एजेंसी के अगले प्रमुख नियुक्त किए गए हैं? दोस्तों इसका सही जवाब है मोसाद। मोसाद जो कि इजराइल का इंटेलिजेंस एजेंसी है दोस्तों, इसके प्रमुख के रूप में बेंजामिन नेतन्याहू ने डेविड बार्निया को नियुक्त किया है। एफबीआई जो कि अमेरिका का इंटेलिजेंस एजेंसी है और सीआईए भी अमेरिका का है और एसएसआईओ है दोस्तों, ये है ऑस्ट्रेलिया का। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, बलवीर सिंह सीनियर के नाम पर किस स्टेडियम का नाम रखा गया है? यानी कि किस स्टेडियम का नाम बदलकर अब बलवीर सिंह सीनियर स्टेडियम रख दिया गया है? तो दोस्तों हमारा जवाब है Mohali international hockey stadium. Mohali international hockey stadium को अब कहा जाएगा Balbir Singh senior international hockey stadium. तो दोस्तों आपको इसे याद रखना है। और ये जो बलवीर सिंह सीनियर थे ये बहुत ही रिनाउंड खिलाड़ी हैं चंडी पंजाब के, ठीक है दोस्तों। तो इसका नाम बदलकर रख दिया गया है। ये जो आप देख रहे होंगे नरेंद्र सिंह नरेंद्र मोदी स्टेडियम, इसका हाल ही में अनावरण किया गया है दोस्तों। ये विश्व का सबसे बड़ा स्टेडियम था। मोटेरा स्टेडियम का नाम बदलकर नरेंद्र मोदी स्टेडियम कर दिया गया है दोस्तों। हमारा अगला क्वेश्चन है कि बार्कलेज के अनुसार बार्कलेज के अनुसार फिक्स फिस्कल ईयर वित्तीय वर्ष 2021-22 के लिए भारत की जीडीपी ग्रोथ क्या रहने वाली है दोस्तों? तो ये है हमारा 9.2 परसेंट। पहले इन्होंने 10 परसेंट बताया था, लेकिन अभी जो कोरोना महामारी के कारण इसका जो अपडेटेड परसेंटेज आया है दोस्तों, इसको घटाकर 8 फीसदी घटा दिया है दोस्तों। इसका घटाकर 0.8 फीसदी घटाकर इसको बोल दिया गया है कि 9.2 रहने वाली है, ठीक है दोस्तों। तो बात कर लेते हैं अलग अलग कुछ अलग अलग ऑर्गेनाइजेशंस जो कि जीडीपी को फॉरकास्ट करती है। तो इस ये हमारा एग्जाम में पूछा जाता है, तो आपको इसे याद रखना है। फिच के द्वारा फिच के द्वारा भारत का जीडीपी ग्रोथ बताया गया है 9.5 परसेंट फिच के द्वारा बताया गया है। आरबीआई के द्वारा बताया गया है 10.5 परसेंट, आरबीआई के द्वारा 10.5 परसेंट, तो वही मूडी के द्वारा बताया गया है 9.3 परसेंट, मूडी के द्वारा बताया गया है 9.3 परसेंट। आपको याद रखना है, फिच 9.5 परसेंट, आरबीआई 10.5 परसेंट, मूडी 9.3 परसेंट। बात करते हैं एडीबी यानी कि एशियन डेवलपमेंट बैंक, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? फिलीपींस मनीला में है। और इस इसने बताया है भारत का जीडीपी ग्रोथ रहने वाला है फिस्कल ईयर 2021-22 में ग्यारह परसेंट। वहीं बात करते हैं वर्ल्ड बैंक का दोस्तों, तो वर्ल्ड बैंक ने बताया है टेन पॉइंट वन परसेंट। ठीक है दोस्तों, और उसके बाद यूएन के द्वारा बताया गया है, यूएन यानी कि यूनाइटेड नेशन के द्वारा बताया गया है सेवन पॉइंट फाइव परसेंट। और ये जो एसबीआई है दोस्तों, एसबीआई के द्वारा बताया गया है टेन पॉइंट फोर परसेंट। आपको याद रखना है, फिच के द्वारा नाइन पॉइंट फाइव परसेंट, आरबीआई के द्वारा टेन पॉइंट फाइव परसेंट, यूएन के द्वारा सेवन पॉइंट फाइव परसेंट, मूडी के द्वारा नाइन पॉइंट थ्री परसेंट और बात करें एडीबी की तो ग्यारह परसेंट, वर्ल्ड बैंक की तो टेन पॉइंट वन परसेंट, एसबीआई की तो टेन पॉइंट फोर परसेंट। तो ये हो गई हमारा कुछ वेरियस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा जारी किया जाने वाला जीडीपी ग्रोथ इंडिया के रिलेटेड। ठीक है दोस्तों, बार्कले की बात करें तो बार्कले जो है एक लंदन, बार्कले का हेडक्वार्टर लंदन में है दोस्तों, और इसके जो हेड हैं वो है जेस स्टैली साहब, जेस स्टैली साहब। तो आप लोग इससे एक बार फैक्ट को भी एक बार रिवीजन कर लेंगे दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, भारतीय मूल के आर वेंकट रमन को किस देश ने महानिदेशक और वाणिज्यिक सेवा विभाग में वैश्विक बाजारों के सहायक सचिव के पद पर नियुक्त किया है? ये बहुत ही गर्व की बात है दोस्तों कि भारतीय मूल के, ये भारतीय मूल के हैं आर वेंकटरमन साहब, और इसे जो बाइडन ने, जो बाइडन ने महानिदेशक के रूप में वाणिज्यिक सेवा विभाग में वैश्विक बाजारों के सहायक सचिव के पद पर दो पदों पर नियुक्त किया है दोस्तों। तो ये देश है अमेरिका, जो बाइडन यहाँ आपको दिख रहा होगा। बात करते हैं ब्रिटेन की, तो हम लोगों ने देखा था कि ब्रिटेन का जो, ब्रिटेन यानी कि यूके, इसके जो प्राइम मिनिस्टर हैं बोरिस जॉनसन साहब हैं। और बात करें कि ब्रिटेन के साथ इंडिया का कौन-कौन सा युद्ध अभ्यास होता है दोस्तों, तो ब्रिटेन के साथ होने वाला युद्ध अभ्यास है, हम लोग इसको ब्रिटेन के साथ होने वाला युद्ध अभ्यास को देख लेते हैं। युद्ध अभ्यास की बात करने से पहले पहले हम लोग देख लेते हैं यहाँ का करेंसी क्या होता है। तो करेंसी है यहाँ का दोस्तों पाउंड स्टर्लिंग। और अब करते हैं बात युद्ध अभ्यास का, तो इसके साथ जो इंडिया का इंपॉर्टेंट युद्ध अभ्यास है अजय वारियर। क्या याद रखना है? अजय वारियर। ठीक है दोस्तों, अमेरिका के साथ क्या है? अमेरिका के साथ हम लोग करते हैं मालाबार, अमेरिका के साथ हम लोग करते हैं युद्ध अभ्यास वज्र प्रहार। ठीक है दोस्तों, तो आपको ये सब याद रखना है। और ब्रिटेन के साथ करते हैं वज्र अजय वारियर और इंद्रधनुष। ठीक है दोस्तों, इंद्रधनुष और अजय वारियर। अगला है फ्रांस। ठीक है दोस्तों, तो फ्रांस के साथ किया जाने वाला युद्ध एक्सरसाइज है ex desert knight, ex desert knight. ठीक है दोस्तों, एक्स डेजर्ट नाइट। और जो दूसरा इंपॉर्टेंट युद्ध एक्सरसाइज है, युद्ध अभ्यास है जापान के साथ, तो है गरुड़, जो कि इंडियन एयरफोर्स के द्वारा किया जाता है और इंडियन फ्रांस एयरफोर्स के द्वारा किया जाता है। 2019 में इसका सातवां छठा संस्करण किया गया था दोस्तों, ये फ्रांस में ही हुआ था, फ्रांस में ही हुआ था। तो यहाँ तक बात हो गया हम लोगों का। अगला क्वेश्चन है हमारा, स्टार एक्सपोर्ट हाउस अवार्ड को किस जीतने वाली कंपनी का नाम है? तो दोस्तों इसका सही जवाब है श्री मालिनी फॉर्म्स। ये जो श्री मालिनी फॉर्म्स है इसका हेडक्वार्टर है हैदराबाद में और ये हमारे लिए, ये देखिए यहाँ पर फॉर्म्स, ये हम हम जिस पर सोते हैं उसके लिए ये गद्दे बनाने का काम करती है दोस्तों ये कंपनी। और इस कंपनी का जो इस कंपनी को जो बनाया गया था वो बनाया गया था 1988 में दोस्तों, 1988 में 1988 में इस कंपनी को बनाया गया था। और ये सबसे पहली कंपनी है गद्दे बनाने के, मैट्रेस बनाने के क्षेत्र में दोस्तों, जिसे आईएसओ 9001 2008 सर्टिफाइड सर्टिफिकेशन मिला था दोस्तों। तो इसे आपको याद रखना है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश यानी कि चीफ जस्टिस किन्हें नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों इसका सही जवाब है प्रशांत कुमार मिश्रा। प्रशांत कुमार मिश्रा को छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है। यहाँ आप इसे इन्हें देख सकते हैं। और दूसरा दूसरा जो ऑप्शन है दोस्तों हिमा कोहली। तो हिमा कोहली को अभी हाल ही में तेलंगाना तेलंगाना हाई कोर्ट का हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस बनाया गया है दोस्तों। रवि रंजन का बात करें तो ये झारखंड हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं। संजय यादव की बात करें तो ये यूपी हाई कोर्ट यानी कि इलाहाबाद में जो हाई कोर्ट है दोस्तों इसके चीफ जस्टिस हैं। अगला क्वेश्चन है, वन स्टॉप सेंटर महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा कितने देशों में खोला जाएगा? तो दोस्तों वन स्टॉप सेंटर महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा नौ देशों में खोला जाएगा। तो ये बहुत ही अच्छी बात है दोस्तों कि अलग अलग देशों में जाकर हमारे जो महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के द्वारा ये वन स्टॉप सेंटर खोला जा रहा है। और इसका क्या मोटो है कि जो महिलाओं के उस देश में महिलाओं के खिलाफ जो वायलेंस हो रहा है, जो लोगों को परेशानी हो रही है इंडियंस के साथ, तो उसके लिए ये क्या करेगी, काम करेगी दोस्तों। और जो महिला एवं बाल विकास मंत्रालय की जो मिनिस्टर हैं अभी वो हैं स्मृति ईरानी जी। यहाँ आप इसे इन्हें देख सकते हैं, स्मृति ईरानी जी, और इनके द्वारा ही वन स्टॉप सेंटर अलग अलग देशों में खोला गया और इनकी संख्या है दस। इसे आप याद रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, लक्ष्मी भंडार प्रोजेक्ट किस राज्य सरकार के द्वारा शुरुआत किया गया है? तो लक्ष्मी भंडार प्रोजेक्ट को वेस्ट बंगाल सरकार के द्वारा शुरू किया गया है दोस्तों। लक्ष्मी भंडार प्रोजेक्ट में होगा क्या कि इनमें जो महिलाएं हैं, जो गरीब महिलाएं हैं या फिर बोल सकते हैं कि जो बिलो पॉवर्टी लाइन की महिलाएं हैं, उन्हें पाँच सौ रुपया पर मंथ दिया जाएगा और जनरल कैटेगरी की महिलाएं को पाँच सौ रुपया दिया जाएगा दोस्तों। और एस सी एस टी की कैटेगरी की महिलाओं को एक हज़ार रुपया करके मंथली दिया जाएगा दोस्तों। तो बात करते हैं वेस्ट बंगाल का, तो वेस्ट बंगाल की सीएम है ममता बनर्जी। अभी अभी हाल ही में फिर से ये चुनाव जीत गई हैं ममता बनर्जी। और यहाँ का जो राज्यपाल है वो है जगदीप धनखड़। ठीक है दोस्तों, जगदीप धनखड़ आपको याद रखना है। बात करते हैं बिहार की, तो नीतीश कुमार यहाँ के सीएम हैं और यहाँ के राज्यपाल हैं फागू चौहान। उत्तर प्रदेश की बात करते हैं तो यहाँ के सीएम है योगी आदित्यनाथ और यहाँ का जो राज्यपाल है वो है आनंदीबेन पटेल। दोस्तों आनंदीबेन पटेल को एक्स्ट्रा चार्ज मध्य प्रदेश का भी दिया गया है राज्यपाल के रूप में एडिशनल चार्ज। तेलंगाना की बात करते हैं तो यहाँ के सीएम हैं के चंद्रशेखर राव और यहाँ के जो राज्यपाल हैं वो है तमिलसई सौंदरराजन। ठीक है दोस्तों, आपको इसे याद रखना है। बात ही साथ ही इसके साथ एक फैक्ट को भी हम लोग यहाँ discuss कर लेते हैं। जो चीफ मिनिस्टर ममता बनर्जी है वेस्ट बंगाल की, मंडे, मंडे को यानी कि सोमवार को अनाउंस तीन वेलफेयर प्रोजेक्ट को अनाउंस किया है दोस्तों, तीन वेलफेयर प्रोजेक्ट को, जिसमें से Lakshmi Bhandar project, student credit card initiative, आपको ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे भी याद रखना है। Student, student credit card initiative किस राज्य सरकार के द्वारा स्टार्ट किया गया है? तो बंगाल के द्वारा। और एक और है दोस्तों बहुत important scheme, ration home delivery scheme, ration home delivery scheme. तो वेस्ट बंगाल सरकार के द्वारा तीन स्कीम जारी किया गया अभी, Lakshmi Bhandar project, student credit card initiative और राशन होम डिलीवरी स्कीम। तो ये तीन स्कीम आपको याद रखना है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, अंकुर योजना शुरुआत करने वाला राज्य है। तो अंकुर योजना का शुरुआत करने वाला राज्य है दोस्तों मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश, आप यहाँ मैप पर मध्य प्रदेश देख सकते होंगे, बीचों बीच इंडिया का जिसे हार्ट कहा जाता है दोस्तों, ये है हमारा मध्य प्रदेश। ठीक है, और मध्य प्रदेश के जो गवर्नर हैं वो है आनंदीबेन पटेल, एडिशनल चार्ज। अभी हमने बात किया था कि आनंदीबेन पटेल को यूपी का भी गवर्नर बनाया गया है दोस्तों, एडिशनल चार्ज उन्हें दिया गया है मध्य प्रदेश का भी। यहाँ के चीफ मिनिस्टर कौन है? शिवराज सिंह चौहान, बीजेपी से हैं दोस्तों। यहाँ का लेजिस्लेचर कैसा है? यूनिकैमरल, यानी कि यहाँ विधान परिषद नहीं है। बात करते हैं यहाँ के विधानसभा की, तो विधानसभा में 230 सीट है, लोकसभा में 29 सीट है दोस्तों, और, और राज्यसभा में 11 सीट्स है। और हाई कोर्ट यहाँ पर मध्य प्रदेश का कहाँ पर है दोस्तों? तो जबलपुर में है, जबलपुर में यहाँ का हाई कोर्ट है, आपको इसे भी याद रखना है। गुजरात की बात करें तो गुजरात के जो सीएम हैं वो है दोस्तों विजय रूपानी, और यहाँ के जो राज्यपाल हैं आचार्य देवव्रत साहब। और उत्तर प्रदेश की बात करते हैं तो फिर से आ गया एक बार, उत्तर प्रदेश के सीएम है योगी आदित्यनाथ और यहाँ के जो गवर्नर हैं वो हैं आनंदीबेन पटेल। राजस्थान की बात करें तो यहाँ के जो सीएम हैं अशोक गहलोत साहब हैं और यहाँ के जो गवर्नर है दोस्तों कलराज मिश्र। कौन है? कलराज मिश्र यहाँ के गवर्नर है। आप इन फैक्ट्स को जरूर से जरूर याद रखेंगे, एग्जाम में ये सब डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है। हमारा अगला क्वेश्चन है, खेल मंत्रालय ने कितने राज्य में एक सौ तैंतालीस, वन फोर्टी खेलो इंडिया केंद्र खोलने की अनुमति दी है। तो दोस्तों ये राज्य हैं, सात राज्यों में 143 खेलो इंडिया केंद्र खोले जाएंगे। बात करते हैं खेल मंत्रालय के, तो खेल मंत्रालय के जो मिनिस्टर हैं दोस्तों ये हैं किरण रिजिजू साहब, किरण रिजिजू साहब। अगला क्वेश्चन है कि पे लेटर सुविधा किसके द्वारा अपने ग्राहकों को दी गई है? तो दोस्तों पे लेटर की सुविधा दी गई है फ्री चार्ज के द्वारा। पे लेटर क्या है दोस्तों कि आप लोग पूरे मंथ राशन वहां से ले सकते हैं और मंथ के एंड में वह उसको पे कर सकते हैं दोस्तों। तो ये पे लेटर की सुविधा जो है फ्री चार्ज के द्वारा स्टार्ट किया गया है। बात करते हैं फ्री चार्ज के, तो यह इसका फाउंडेशन यानी कि इसकी स्थापना 15 अगस्त 2010 को की गई थी। इसके ओनर हैं एक्सिस बैंक और इसके सीईओ अभी प्रेजेंट टाइम में हैं सिद्धार्थ मेहता। कौन है दोस्तों? सिद्धार्थ मेहता। फ्री चार्ज का जो हेडक्वार्टर है मुंबई में है और इसके फाउंडर कौन थे दोस्तों? तो इसके फाउंडर थे कुणाल शाह और संदीप टंडन। बात करते हैं पेटीएम की, तो पेटीएम के जो सीईओ हैं दोस्तों ये हैं विजय शेखर शर्मा, विजय शेखर शर्मा। और जो गूगल पे के जो सीईओ हैं दोस्तों उसको आपको याद रखना है, वो है सजीत शिवानंदन, सजीत शिवानंदन, सजीत शिवानंदन। ठीक है दोस्तों। फोन पे के जो सीईओ हैं वो हैं समीर निगम, ठीक है, समीर निगम। तो दोस्तों ये रहा आज का हमारा इंपॉर्टेंट current affairs. आपको वीडियो कैसा लगा? अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबाना ना भूलें दोस्तों, जिससे कि हम जो भी वीडियो अपलोड करेंगे उनका लेटेस्ट अपडेट आपको, आपको मिल जाएगा दोस्तों, जिससे कि आप इस इन वीडियो से अछूता ना रहें। और दोस्तों अगर हम आपका आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो कमेंट करेंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और सब्सक्राइब करना तो पहले ही हमने बता दिया है। दोस्तों मिलते हैं कल अपने नए एपिसोड नए current affairs के साथ सात बजे, सात सात बजे। तो दोस्तों आज के लिए अलविदा।